हौसले के तरकश में कोशिश का वो तीर जिंदा रखो, हौसले के तरकश में कोशिश का वो तीर जिंदा रखो, हार जाओ चाहे जिंदगी में सब कुछ, मगर फिर से जीतने की उम्मीद जिंदा रखो, मगर फिर से जीतने की उम्मीद जिंदा रखो। नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका दोस्त lakhan mali। हमारे YouTube channel lakhan mali में बहुत बहुत स्वागत है। आज की अगली क्लास में आपका हम स्वागत करते हैं। 2nd ग्रेड या 1st ग्रेड की संस्कृत से यदि आप तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, तो आपके लिए बहुत अच्छा अवसर है। यहां पर हम आपको दो तरीका से क्लासेज उपलब्ध करवा रहे हैं। मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से भी आपको क्लासेज मिल जाएंगी। ये हमारा मोबाइल एप्लीकेशन है mission Sanskrit gyan, प्ले स्टोर पे अभी आप जाकर के देख सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। यहां से अपनी क्लासेज आप लगातार आप क्लासेज ज्वाइन कर सकते हैं। पीडीएफ नोट्स आप यहां से प्राप्त कर सकते हैं। मोबाइल एप्लीकेशन के अलावा हमारा यूट्यूब चैनल है lakhan mali, ठीक है, इसको आप अभी जाकर के सर्च करें और उस पे आप अभी जुड़ सकते हैं दोस्तों। तो आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों। इससे पहले हमने आपको वर्णों के बारे में बताया था। वर्णों के बारे में जितनी भी जानकारी थी एग्जाम के हिसाब से, 1st ग्रेड या फिर आप 2nd ग्रेड, किसी भी एग्जाम में आप बैठिए आपको उससे बाहर नहीं मिलेगा। पूरी डिटेल में आपको बता चुका हूं। आज दोस्तों यहां पर हम चर्चा करेंगे वर्णों से ही रिलेटेड हमारा एक टॉपिक चलता है संधि का। तो आज हम संधि के टॉपिक को स्टार्ट करने वाले हैं दोस्तों। तो देखिए टॉपिक डाल लेंगे आज का हमारा संधि ही, ये हमारा आज का बिंदु रहेगा। संधि के बारे में हम चर्चा करेंगे। आज की इस क्लास में हम सीखेंगे कि संधि क्या है। इसके अलावा जो छोटे-छोटे बिंदु हैं संधि को लेकर के, उससे हम स्टार्ट करेंगे, क्योंकि हमारी जो क्लासेज हैं बिल्कुल जीरो से स्टार्ट होंगी दोस्तों। तो देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे, कोई भी हम टॉपिक स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स, तो उससे पहले हम व्युत्पत्ति पर जाते हैं, उसकी उत्पत्ति हम करते हैं, क्योंकि यहां से सवाल बन जाता है। आप 2nd ग्रेड 1st ग्रेड में एग्जाम दोगे तो इनमें से सवाल बनता है। आप समास का टॉपिक पढ़ो तो समास से संबंधित कुछ छोटे-छोटे प्रश्न बन जाते हैं उत्पत्ति व्युत्पत्ति को लेकर के। इसी तरह हम संधि के बिंदु को लेकर के चल रहे हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं संधि शब्द कैसे बनता है। तो चलिए देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहां पर संधि शब्द में हम देखते हैं तो सबसे पहले इसमें एक तो है सम, एक है इसमें सम, ठीक है। अभी हम अलग-अलग बात करेंगे कि कौन क्या है। सम है, इसके अलावा इसमें है एक धा, इसके अलावा इसमें एक है की, ठीक है। ये इन सबको जोड़ने से हमारा जो शब्द बनता है वो बनता है संधि।
संधि ही, ठीक है, ये संधि ही शब्द इस तरह से हमारा ये बनता है। अब और विस्तृत जानते हैं। देखिए यहां पर मित्रों सम है, तो ये सम क्या है? सम हमारा उपसर्ग है। क्या है? उपसर्ग है। आपको पता होगा sanskrit vyakaran में हम 22 उपसर्गों की चर्चा करते हैं, 22 उपसर्गों का अध्ययन करते हैं, टॉपिक के रूप में भी हम अध्ययन करेंगे। रीट में आपने पढ़ा होगा ये उपसर्ग वाला टॉपिक। 22 उपसर्ग हैं जिनको हम प्रादि के नाम से जानते हैं, ठीक है। आपको यह भी पता होगा दोस्तों कि उपसर्ग जो होते हैं वो क्रिया के योग में रहने पर ही इनका नाम उपसर्ग होता है। उपसर्गा क्रिया योग ये सूत्र आपने पढ़ा होगा, यानी कि जब तक ये उपसर्ग, ठीक है, जो प्रयादि हैं, ठीक है, ये क्रिया के योग में हैं या क्रिया के साथ में इनका योग है तो इनका नाम उपसर्ग है। यदि क्रिया के साथ में इनका योग नहीं है तब इनका नाम प्रादि होगा, उनको हम प्रादि कहेंगे। अब इस समय यहां पर हमारा संधि शब्द है, इस शब्द के अंदर हमने क्या देखा है, सम लगा हुआ है। तो सम जो है धातु के साथ में जुड़ा हुआ है, यानी क्रिया के साथ में इसका योग है, इसलिए यहां पर क्या होगा, ये उपसर्ग कहलाएगा। तो हमारा यहां पर सम क्या है, उपसर्ग हो गया, ये उपसर्ग हो जाता है। धा यहां पर हमारी क्या है, धातु है। क्या है ये, धातु है। और यहां पर की जो है ये हमारा मित्रों प्रत्यय है, ठीक है। ये तीन बातें हो गई। धातु से पहले जो जुड़ता है उसको तो हम उपसर्ग कहते हैं, और धातु के बाद में जो जुड़ता है उसको हम प्रत्यय कहते हैं। बिल्कुल जीरो लेवल से मैं बता रहा हूं, कोई भी पढ़ेगा तो निश्चित रूप से बहुत अच्छे से समझ जाएगा। अब चलिए आगे देखते हैं। यहां पर देखिए प्रत्यय की बात करें तो की प्रत्यय में से हमारा ई शेष रहता है, ठीक। इसके बाद में यहां पर धा धातु है, इसमें से जो आ दिख रहा है इसका लोप कर देते हैं। यहां पर बचता है आपका धय, इस तरह से यहां पर हमारा धय बच जाता है, ये हलंत हो जाता है जब इसमें से आ निकल जाता है। इसके बाद में यहां पर हमारा सम इसमें जुड़ा हुआ है, ठीक। अब इसमें आप इनको जोड़ लेंगे। देखिए यहां पर सम है, इधर धय है, इधर आपका ई है। अब यहां पर आपने एक नियम पढ़ा होगा कि मैं के बाद में यदि व्यंजन आता हो, मैं आपको पूरी डिटेल बता रहा हूं, मैं के बाद में यदि कोई व्यंजन आता है तो मैं जो होता है वो अनुस्वार में बदल जाता है। तो ये मैं अनुस्वार में इस तरह से बदल जाएगा। इधर आपका धय है, ठीक है, और इधर धय में आप ई मिला सकते हैं यहाँ पर। तो आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं मित्रों, देखिए इस तरह आप लिख सकते हैं इसको, ठीक है। अब यहां पर भी एक नियम लगता है, आपने पढ़ा होगा अनुस्वार से यही पर सवर्ण है, यानी अनुस्वार पर सवर्ण संधि आपने पढ़ी होगी, अनुस्वार संधि के बाद में जो काम होता है वो है, यानी कि अनुस्वार है हमारा यहाँ, इसके बाद में आगे यहाँ पर जो यय प्रत्यय का कोई भी आपका वर्ण है, जैसे कि यहाँ पर ध है, तो इस वाले वर्ग का पंचम हो जाता है अनुस्वार के स्थान पर, अनुस्वार के स्थान पर पंचम हो जाता है इस वाले वर्ग का, यानी कि आपका ध बैठा हुआ है ना, तो ध किसका है, तय वर्ग का, तो तय वर्ग का है आपका ध, तो इसका पंचम हो जाएगा। तो पंचम क्या होता है, तय थ द ध न, ये अनुस्वार के स्थान पर होता है, तो अनुस्वार को हटा दिया जाता है और आपका पंचम कर दिया जाता है। तो इस तरह से हमारा हो जाएगा, यहां पर ये हो जाएगा फ्रेंड्स। देखिए तय के स्थान पर न हो गया तो संधि बन गया। अब इसकी हम प्रातिपदिक संज्ञा करके इसमें हम विभक्ति लाते हैं और विभक्ति लाके हम इसमें सु लाते हैं और सु में से आपका से बचता है, से का विसर्ग होता है। इस तरह से हमारा शब्द बन जाता है संधि। देखिए मित्रों, इस तरह हमारा संधि ही शब्द बना। ठीक है, तो ये हमने अभी सिर्फ संधि शब्द की व्युत्पत्ति बताई है, किस प्रकार से हमारा शब्द बनके तैयार हुआ है। अब दोस्तों ये तो आप समझ गए होंगे। अब इसमें से किसी भी तरह का प्रश्न यदि आता है तो आप निश्चित रूप से इसको कर सकोगे। अब यहां पर एक बात और मैं आपको बता देना चाहता हूं, जो कि प्रश्न बनता है और कई बार पूछ लिया गया है 2nd ग्रेड में। कैसे, यहां पर देखिए संधि शब्द हमारा बन चुका है। अब देखने में और सुनने में लगता है कि भाई ये हमारा जो संधि शब्द है ये स्त्रीलिंग है, ऐसा दिखने में लग रहा होगा, आपको सुनने में लग रहा होगा कि संधि चल रही है, संधि पढ़ी जा रही है, संधि पढ़ाई जा रही है। लेकिन मित्रों आपको हम यहां पर क्लियर कर देते हैं, जिस भी शब्द में आपका जिस धातु रूप में या धातु के अंदर की प्रत्यय लग जाता है, यानी की प्रत्यय लगने से जो शब्द रूप बनता है या जो शब्द बनेगा आपका, वो पुल्लिंग में व्यवहार किया जाएगा, यानी कि वह पुल्लिंग हो जाता है। यानी कि की प्रत्यय से बनने वाले जो शब्द होंगे वो पुल्लिंग में व्यवहार किए जाएंगे, ऐसे यहां पर समझना है। तो यहां पर संधि शब्द आपका पुल्लिंग होगा, कौन सा होगा, पुल्लिंग होगा। इसी तरह आप समाधि, उपाधि, व्याधि, इस तरह से चाहे सुनने में लगते हो आपके, जैसे उपाधि, उप धा, ठीक है, की, जैसे उपाधि आपने लिखा उपाधि, तो ये भी आपका पुल्लिंग शब्द हो जाएगा। समाधि है, व्याधि है, ये सब पुल्लिंग में व्यवहार किए जाएंगे, क्योंकि नियम होता है हमारे sanskrit vyakaran में, नियम होते हैं, सिद्धांत होते हैं, उसी के आधार पर हम आगे बढ़ते हैं। कोई बिना किसी नियम इत्यादि के आधार पर हम निष्कर्ष नहीं निकाल सकते, इसमें नियम फिक्स होते हैं उसी। अब देखो मित्रों, यहाँ पर हम प्रयोग में कैसे करते हैं, जैसे मान लो कोई सवाल पूछ लिया गया, जैसे मान लो का संधि ही, अब देखो इस तरह से मान लो सवाल बनाते हैं तो ये गलत माना जाएगा, क्योंकि यहां पर का का प्रयोग हमने किया है, ये तो स्त्रीलिंग का है, और संधि का प्रयोग किया ये पुल्लिंग का है, तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि विशेषण विशेष्य समान होने चाहिए, समान विभक्ति में होने चाहिए, तभी वह सही माना जाएगा।
के अकॉर्डिंग हम चलते
तो यहां पर हम ऐसा प्रयोग नहीं कर सकेंगे। यहां पर हम करेंगे कह संधि, यानी कौन सी संधि है, यानी कोई भी ऐसा प्रश्न आएगा कि निम्नलिखित में उदाहरण या निम्नलिखित उदाहरण में कौन सी संधि है, तो कह संधि, ऐसा प्रश्न।
अब देखिए दोस्तों यहाँ पर बनेगा।
यहाँ पर आप इस तरह से पूरी डिटेल समझ चुके हैं। यहाँ पर सम हमारा उपसर्ग है और ये धा आप देख रहे हैं ये हमारी धातु हो जाती है और की हमारा प्रत्यय हो जाता है। मित्रों यहाँ पर जो धा आप देख पा रहे हैं ये धा डायरेक्ट धातु नहीं है, यहाँ पर ओरिजिनल जो धातु है वो डू धाएं धातु है, डू धाएं, ठीक है। इस डूधाएं के अंदर से इनकी संज्ञा होकर के लोप होकर के यहां पर केवल धा बचता है। डूधाएं विधान करने के अर्थ में हमारी धातु प्रयुक्त होती है। तो यदि मूल धातु भी पूछ ली जाती है कई बार एग्जाम में कि इस संधि शब्द में कौन सी धातु प्रयुक्त है, यदि धा धातु नहीं है तो वहां पर डूधाएं धातु इस तरह से आपको दिख सकती है, ठीक है। तो अब इसमें से कोई प्रश्न आपका नहीं बचेगा जो आप नहीं कर पाओगे। इसमें आपको पूरी डिटेल मिल चुकी है। अब इस व्युत्पत्ति के आधार पर जो अर्थ संधि का निकल के हमारे सामने आता है उसको हम जानते हैं। चलिए अब हम इसको मिटा देते हैं और हम आगे जानते हैं कि इस पूरे चर्चा के बाद में संधि का क्या अर्थ निकलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं मित्रों, इसको लिख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप, क्योंकि समझ में आना चाहिए कुल मिलाकर के। हमारा उद्देश्य है कि आपको संस्कृत बहुत सरल तरीका से समझ में आ जाए, जिससे कि आपको दिक्कत नहीं आए। देखिए मित्रों आगे चलते हैं। हम यहाँ पर व्युत्पत्ति अभी जान चुके हैं, व्युत्पत्ति के आधार पर इसका क्या अर्थ निकलता है वो हम समझ रहे हैं। देखिए यहाँ पर व्युत्पत्ति लभ्य अर्थ क्या है वो हम यहाँ पर जानेंगे। देखिए व्युत्पत्ति लभ्य अर्थ क्या निकलेगा, यानी व्युत्पत्ति से आ, संबंधित जो अर्थ हमारे सामने प्रकट हो रहा है वो हम जानेंगे। तो चलिए अब संधि हमने शब्द देखा तो इसका अर्थ क्या निकलेगा। संधि आपने सुना होगा कि जैसे दो राजा के मध्य में संधि हो जाती है, दो राजा पहले आपस में लड़ रहे थे, अब उन्होंने संधि कर ली, तो इसका मतलब है संधि का मतलब हुआ मिल मिलाना एक तरह से, या मेलनम हम कह सकते हैं, या फिर संधान होना कह सकते हैं, संधान। तो यहां पर हम लिख सकते हैं संधि का मतलब हो जाएगा यहां पर मित्रों संधानम। क्या हो जाएगा? संधानम। क्या हो जाएगा? संधानम। या फिर आप कह सकते हैं मेलनम। क्या कह सकते हैं? मेलनम। संधानम कह सकते हैं या मेलनम कह सकते हैं, ठीक है। अब देखिए संधान होना और मेलन होना यानी मिलना। अब यहां पर प्रश्न आता है कि भाई किसका संधान, किसका मिलना, किसको मिलाना, यह प्रश्न हमारे दिमाग में आ रहा है ना। तो अब यहां पर आपको समझना है, आगे मैं यहां लिख रहा हूं वर्ण संधानम, यानी कि यहां पर हम चर्चा कर रहे हैं वर्णों के बाद में, क्योंकि वर्णों का ही तो मेल होगा, वर्णों का ही तो संधान होगा, वर्णों के मध्य ही तो संधि होगी, ऐसे। तो यहां पर लिखेंगे संधान किसका, वर्ण संधानम। अब पूरी बात स्पष्ट हो जाएगी, वर्ण संधानम। यहां पर हम लिखेंगे तो वर्ण मेलनम, वर्ण मेलनम, ऐसे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, दोनों ही सही है। तो वर्ण संधानम, वर्ण मेलनम, वर्ण का संधान करना, यहां पर वर्ण का मेल करना, एक ही बात है, आप इस तरह से समझ सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं है। तो यहां पर अर्थ हो जाएगा कि वर्णों का मेल, ऐसे हम लिख सकते हैं यहां पर हिंदी में, वर्णों का मेल या संधान संधि है। देखो वर्णों का मेल या संधान संधि है। आपने हिंदी में पढ़ा होगा, दो या दो से अधिक वर्णों का जो मेल होता है उसका नाम संधि है, ठीक है। दो या दो, दो, दो से अधिक वर्णों का मेल क्या है? संधि है। ये हम हिंदी में बहुत लंबे समय से हम पढ़ते आ रहे हैं और इसी को हम सीखते आ रहे हैं। तो वही बात मैं आपको यहां बता रहा हूं कि वर्णों का मेल या संधान संधि है। अब आगे हम देखेंगे कि इसमें कौन-कौन से ऐसे कार्य। तो मित्रों ये आप जान गए कि संधान, वर्ण संधान से मतलब है, मेलन का मतलब वर्ण मेलनम से मतलब है। अब इसमें हम ये देखेंगे कि भाई संधि के अंदर कौन-कौन से काम हो सकते हैं। क्या केवल वर्णों का मेल ही संधि होता है? नहीं, ऐसा नहीं है मित्रों, केवल वर्णों का मेल ही संधि नहीं है। तो फिर आपको हम एक परिभाषा बता रहे हैं यहां पर, ठीक है, वहां से भी प्रश्न बना हुआ है। तो परिभाषा में वो सारी चीजें स्पष्ट हो जाएंगी कि आपका जो संधि का कार्य है वो क्या-क्या कार्य होता है। मैं आपको एक परिभाषा बता रहा हूं, इसको आप लिख लीजिए या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए आगे देखता हूं यहां पर। अब मित्रों यहां पर हम एक परिभाषा के माध्यम से ये सीखेंगे कि संधि के कौन-कौन से काम हैं, ठीक है। इस परिभाषा के द्वारा हम सारी चीजें स्पष्ट कर, कर देंगे, इसमें दिक्कत नहीं आएगी आपको। देखिए यहां पर लिख सकते हैं लोपागम, लोपागम, लोप आगम, आदेश, वर्ण विकारः, ठीक है, लोपागम आदेश वर्ण विकार है संधि।
ऐसे आप समझ सकते हैं। लोप आगम आदेश वर्ण विकार है संधि। अब देखिए यहां पर क्या मतलब हुआ। अब देखो मित्रों, यहां पर एक परिभाषा आपको ध्यान रख लेनी है ये, ठीक है। क्या परिभाषा है? लोप आगम आदेश वर्ण विकार संधि ही, ठीक है। इसमें यहां पर चार बातें हैं, ठीक। एक तो है लोप, दूसरा है आगम, एक है आदेश, एक है वर्ण विकार। ये संधि के काम है सब, केवल वर्णों का मेल संधि नहीं है, ये आपके सारे काम हैं संधि के अंदर। मैं एक एक को लिख के बता रहा हूं। देखिए मित्रों, यहां पर सबसे पहले लिख रहा है लोप, यानी कि लोप कार्यम, एक तो ये लिखा हुआ है यहां पर। इसके अलावा लिखा हुआ है यहां पर देखिए आगम, क्या लिख रहा है? आगम। एक लिख रहा है यहां पर आदेश, और एक लिख रहा है यहां पर वर्ण विकार। क्या लिखा हुआ है? वर्ण विकार। और मैं एक और बता रहा हूं अपनी तरफ से यहां पर, जो कि होता है प्रकृति भाव, इसकी भी चर्चा करेंगे, प्रकृति भाव। बस ये पांच मानकर चलिए, इनसे बाहर कोई काम संधि के अंदर। देखो मित्रों, हमने अलग अलग यहां पर लिख दिया है लोप, आगम, आदेश, वर्ण विकार और एक अलग से मान लो प्रकृति भाव। ये सब के सब आपके काम हैं, परिभाषा में लिखा हुआ है, ये संधि में काम होते हैं सबके सब। मैं एक एक को यहां पर समझाता हूं। देखिए लोप, लोप का मतलब है कि लोप होना भी संधि काम है। आप सोच रहे हैं कि सर ये क्या बात हुई? बिल्कुल है मित्रों, लोप हो जाना भी संधि कार्य है। आप जब विसर्ग संधि पढ़ोगे तो वहां पर देखोगे कि वहां पर विसर्ग के स्थान पर जो वर्ण हो रहा है उसका लोप हो करके शब्द बन रहा है। आपने देखो एक रूप पढ़ा होगा हरिस, हरिस या हरिर, ऐसे मान लो हरिर रम्य है, ठीक है। अब यहां पर रे का लोप होकर के आपका हरि रम्य इस तरीका से रूप बन जाता है, ठीक है। ये पूरी डिटेल हम संधि में पढ़ेंगे। तो यहां पर इस तरह का यहां पर रे का लोप होकर के रूप बना हुआ है, तो इसका मतलब और भी आप देखेंगे, ठीक है, वहां पर भी लोप आपको मिलेगा, विसर्ग का लोप हो जाएगा। विसर्ग का लोप डायरेक्ट कभी नहीं होता है, वहां पर विसर्ग के स्थान पर जो वर्ण होगा उसका लोप हो जाएगा, तो कुल मिला के विसर्ग का लोप ही माना जाता है। तो यहां पर कहने का तात्पर्य हो गया कि लोप करना भी एक प्रकार से संधि होती है। समझ गए बात को? ऐसे आगे देखो, एक है इसमें आगम। आगम का मतलब क्या होता है मैं आपको यहां समझाता हूं। आगम, आपने आगम और आदेश दो शब्द तो अच्छे से सुने होंगे व्याकरण के अंदर। आगम, देखिए आगम जो होता है वो होता है मित्रवत आगमाः भवंती, ऐसे आप लिख सकते हैं। देखो मित्रवद आगमाः भवन्ति। जो आगम होते हैं वो मित्रवत होते हैं, यानी कि अपने दोस्त के समान होते हैं, मित्र के समान होते हैं। आगम कैसे होते हैं देखिए, जैसे मान लो कि इधर हमारा एक वर्ण है और एक वर्ण हमारा इधर है। आप जब संधि करते हैं, संधि विच्छेद करते हैं, तो इसी तरह से आपको कुछ मिलेगा। यहां पर देखिए प्लस का चिन्ह है, इससे पहले एक आपको यहां मिलेगा वर्ण, एक वर्ण आपको इधर मिलेगा। इस वाले को हम कहेंगे पूर्व वर्ण, इस वाले को कहेंगे उत्तर वर्ण, या बाद वाला यानी कि परवर्ण भी कह सकते हैं, परवर्ण। ठीक है। अब यहां पर जब हम संधि करते हैं तो हमें क्या देखते हैं, क्या देखना होता है। यहां पर एक तो ये वाला वर्ण देखते हैं, पूर्व वाला, और एक बाद वाला। ठीक है। वैसे तो हमें यहाँ पर जो वर्ण होता है, ये शब्द दिया हुआ होता है, इस शब्द के अंदर लास्ट वाला हमें वर्ण देखना होता है, लास्ट का। जैसे मान लो कोई भी शब्द है उसका लास्ट देखेंगे हम। जैसे मान लो सुधी है, ठीक है, तो सुधी में लास्ट का देखेंगे ये, और इधर मान लो उपास्य है, ये बता रहा हूं मैं एग्जाम्पल, तो यहां पर हम इस उ को देखेंगे। संधि में हम इसी तरह देखते हैं, यहां पर इनमें परिवर्तन होता है। ठीक है। अब यहां पर देखिए मैं आपको समझा रहा हूं कि आगम किस तरह से होता है। अब दोस्तों यहां पर देखिए आगम इस जगह आता है, प्लस की जगह, यानी कि एक वर्ण इधर हो जाएगा, एक वर्ण आपका इधर हो जाएगा। आगम यहां पर बीच में आकर के बैठ जाता है, ये किसी को भी परेशान नहीं करता है, कोई वर्ण इसके आने से प्रभावित नहीं होता है, ये किसी को भी नहीं हटाता है। जैसे ऐसे मानिए कि आपकी जैसे क्लास है, ठीक है, उस क्लास में मान लो कि दो बच्चे बैठे हुए हैं, ठीक है, उनके बीच में थोड़ा सा गैप है। अब मान लो एक कोई छात्र आया, नया छात्र, और वो दोनों बच्चों के बीच में आकर के बैठ जाता है और किसी को हटाता नहीं है, किसी को परेशान नहीं करता है, बीच में आकर के बैठ जाता है। जैसे मान लो एक बच्चा यहां बैठा हुआ है, एक बच्चा यहां बैठा हुआ है, जैसे ये बच्चा हो गया, ठीक है, ये बच्चा हुआ। अब एक बालक और आया, वो यहां पर आकर के बैठ गया। अब देखो ये जो होगा आपका, ये आगम कहलाएगा, इसने किसी को हटाया नहीं, ठीक है, ये नहीं कहा नहीं तू चल यहां से, मैं बैठूंगा यहां पर, ऐसा नहीं हुआ। इसका मतलब ये कौन है, मित्र के समान है। ऐसे तो आगम मित्र के समान होता है, ये आपको समझना है। अब आगम का एक उदाहरण मैं देता हूं जिससे समझ में आ जाएगा। आपने एक शब्द पढ़ा होगा शिवच्छाया, शिवच्छाया, मातृछाया, पितृछाया, इस तरह का एक शब्द आपने पढ़ा होगा। तो यहां पर होता क्या है, देखिए मित्रों, शिव प्लस छाया, इस तरह का हमारा इसमें विच्छेद होता है। शिव धन छाया, देखो शिव धन छाया इस तरह का होता है। अब यहां पर तुक का आगम होता है बीच में, तुक, यहां पर तुक का आगम हो जाता है, आगम तुक। देखो संस्कृत में प्रसिद्ध आगम है, तुक आगम है, ठीक है, सुट आगम है, दुड़ागम है, इस तरह के आगम होते हैं तीन चार तरह के। तो यहां पर तुक आगम में आपका तय बचता है, क्या बचता है, तय। तो यहां पर हो जाएगा देखिए शिव ते और यहां पर है छाया, इस तरह से। अब यहां पर ते को आपका श्चुत्व होकर के आपका च बन जाएगा, ते की जगह च बन जाएगा इस चुत्व संधि के नियम के अकॉर्डिंग। तो यहां पर ते का च बनते ही आपका रूप बन जाएगा शिवच्छाया, इस तरह से। तो अब ये ते कहां से आया? ये आगम है, ठीक है। इसने किसी को प्रभावित नहीं किया, इसने ना तो शिव शब्द को प्रभावित किया, ना इसने छाया शब्द को प्रभावित किया, ये दोनों के बीच में आकर के फिट हो गया। यही तो मित्र होता है। अरे मित्र यही तो होता है भैया, किसी को हटा करके नहीं आ रहा है, उसने किसी को परेशान तो नहीं किया, ऐसे। तो यहां समझ गए होंगे आप। तो ये होता है आपका आगम। तो इस तरह आगम जो होता है ये भी आपका संधि कार्य माना जाता है। तो ये भी संधि समझ गए, यहां पर आगम के बारे में पूरी डिटेल आप समझ चुके हैं।
तो मित्रों इस तरह आप कार्य
अब आप आदेश के बारे में आपको बता रहे हैं। देखिए आदेश क्या होता है। अब देखो आदेश के लिए कहा जाता है कि आदेश जो होता है वो शत्रुवत होता है। तो यहां पर हम लिख सकते हैं शत्रुवद आदेशः भवन्ति। अब देखो यहां से प्रश्न बन जाता है, कैसे बन जाता है? मित्रवत भवन्ति क्या आगमाः, शत्रुवत भवन्ति ही क्या आदेशः, ऐसा प्रश्न आया हुआ है 2nd ग्रेड में, ठीक है। अब देखो ये शत्रु के समान होता है दोस्तों, कैसे होता है मैं आपको बता रहा हूं, एक बार देखिएगा आप आदेश कैसे होता है। देखिए जैसे मान लो कि आपने देखा होगा यण संधि की हम बात कर लेते हैं, जैसे आ, सुधि है और उपास्य, सुधि है और उपास्य, ठीक है। अब इसमें देखिए यहां पर क्या होता है, हमारा एक होता है, इधर हमारा कोई भी आपका स्वर है, तो यहां पर एक के स्थान पर हम यण संधि में क्या करते हैं मित्रों, एक के स्थान पर यण आदेश करते हैं, तो जिसमें ई के स्थान पर हमारा ये आदेश होता है। क्या होता है? ये। अब यहां पर देखिए आप देखोगे कि ई के स्थान पर यह आदेश हो रहा है, यानी ई को हटा करके यह हो रहा है। बात समझना आप, ई को हटा करके क्या हो रहा है, यह हो रहा है, हटा दिया उसको, ठीक है, कि चलो तुम हटो यहां से, मैं बैठूंगा यहां पर। ये आदेश है। शत्रु का व्यवहार इसी तरह का तो होता है। जैसे मान लो यहां पर दो बच्चे बैठे हुए हैं, ठीक है, या कोई भी बच्चा बैठा हुआ है, अब एक कोई व्यक्ति आया, उसने कहा इसको क्या हट यहां से चलो, अब उस इसको हटा दिया यहां से और खुद बैठ गया। तो यही तो हुआ है, ई को हटा दिया जो कि पहले से बैठी हुई थी बेचारी ई, इसको हटा के कहा कि हट जाओ यहां से, और ये आ गया उसकी जगह पर। तो ये हमारा आदेश होता है। ऐसे बहुत सारी जगह आप देख सकते हैं, ऊ है तो ऊ को आपका वे आदेश हो जाता है, री का रे आदेश हो जाता है, री का ले आदेश हो जाता है, ऐसे और भी आप समझ सकते हैं। तो कुल मिलाकर के है कि शत्रु के समान व्यवहार होता है आदेशों का।
इसीलिए लिखा है कि शत्रुवत आदेशाः भवन्ति। तो ये जो आदेश का काम है ये भी हमारा संधि कार्य माना जाता है। क्या माना जाता है? संधि कार्य। तो दोनों बात आपके समझ में आगे होंगी कि आदेश हमारे शत्रुवत होते हैं और इसके अलावा आगम हमारे जो होते हैं वो कैसे होते हैं? मित्रवत होते हैं। ये आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है ना। अब देखिए मित्रों, इसके बाद में एक है हमारा वर्ण विकार। अब वर्ण विकार हम समझते हैं। देखिए अब वैसे वर्ण विकार और आदेश में काफी समानता है, फिर भी देखिए मैं आपको बता रहा हूं इसको क्लियर करके। वर्ण तो देखिए मित्रों, यहां इस तरह आप समझ चुके हैं कि लोप कार्य होना भी आपका संधि काम है, आगम कार्य होना भी संधि काम है, आदेश का कार्य होना भी संधि कार्य है। और अब है वर्ण विकार। अब वर्ण विकार में क्या होता है देखिए, यहां पर वर्ण का विकार हो जाएगा। अब विकार का मतलब क्या होता है आप समझो। आप जैसे मान लो कि कोई लकड़ी है, ठीक है, उस लकड़ी को हमने बना दिया खूंटा। आपने एक शब्द पढ़ा होगा यूपदारू, यूपदारू एक शब्द पढ़ा होगा यूपदारू। अब दारू का मतलब वो नहीं है जो आप लोग समझ रहे हो। <laughs> दारू कौन सी होती है? दारू का मतलब क्या होता है? दारू का मतलब होता है लकड़ी, ना कि जो आप समझ रहे हो वो नहीं है। लकड़ी अर्थ होता है। अब लकड़ी का रूप बदल गया, उसमें विकार आ गया और बना दिया उसको यूप। यूप यानी खूंटा होता है जिसको भैंस गाय इत्यादि को बांधा जाता है। तो लकड़ी का विकार हो गया यूप के रूप में, तो यहां पर उसका विकृत रूप कहलाएगा ये। तो कहने का तात्पर्य है कि जो विकार वर्ण में हो जाता है, किसी वर्ण विकार की बात होती है, तो वो भी हमारा संधि का कार्य माना जाता है। कैसे? देखो मैं एक उदाहरण देता हूं कि वर्ण में विकार कैसे होता है। जैसे दूध में विकार हुआ तो आपने क्या दूध से दही बना लिया, एक विकार ही तो है एक प्रकार से ये। अब देखो एक उदाहरण दे रहा हूं मैं, जैसे कि जगत धन ईश है, जगत धन ईश है। अब यहां पर आपको पता है कि यहां जगदीश शब्द बनता है। कैसे? जगदीश है, इस तरह से हमारा शब्द बनता है। तो यहां पर हम करते क्या हैं मित्रों, यहां पर जो हमारा तय है इसमें विकार करते हैं हम, और विकार करके क्या करते हैं, इसको हम तीसरा वर्ण बना देते हैं और तय का तीसरा हमारा दय हो जाता है। यही तो हम इसमें करते हैं। इसी तरह जैसे वागीश होता है, वाक धन ईश है। जैसे मान लो कि हमने लिखा वाक धन ईश है, तो इस यहां पर इस जगह हम क्या करेंगे, क के स्थान पर ग कर देंगे, तो यहां पर बन जाएगा आपका बागीश है, जगदीश है। इस तरह से हम बना लेते हैं। तो यहां पर क्या हो रहा है देखिए आप, तय के स्थान पर दय कर दिया, यानी तय को हमने दय में बदल दिया। कहने का मतलब वर्ण में विकार उत्पन्न हो गया हमारा, तय बना दिया दय, यहां पर क बना दिया ग, ठीक है, कोई दूसरा नहीं आ रहा है, उसी की जगह पर एक परिवर्तन कर रहे हैं हम। जैसे लकड़ी थी, लकड़ी को खूंटा बना दिया, लेकिन है तो लकड़ी, इस तरह लकड़ी को टेबल में बदल दिया, है तो लकड़ी, इस तरह से आप समझ रहे हैं ना बात को ये। तो इसको हम कहेंगे वर्ण विकार।
तो यहां तक समझ में आ गया होगा आपको। अब एक प्रकृति भाव का कार्य होता है।
अब प्रकृति जो कि ये भी
प्रकृति भाव क्या होता है? प्रकृति भाव का मतलब होता है कि संधि कार्य तो प्राप्त होता है, लेकिन वहां पर संधि नहीं की जाती है, उस स्थिति को हम कहेंगे प्रकृति भाव। अर्थात जिस तरह का हमारा उसमें रूप रहता है वो का वो ही रहेगा, जैसी उसकी प्रकृति दिखाई दे रही है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, उसमें किसी भी तरह का चेंज नहीं होगा, वैसा का वैसा रूप रह जाता है, उसको हम कहेंगे प्रकृति भाव। उसमें प्रकृति का ही भाव रह जाता है। जैसे मान लो एक उदाहरण मैं लिखता हूं, हरि अत्र, हरि अत्र। अब यहां पर देखिए हरि और अत्र है, आप देखो इसमें यहां पर संधि कार्य प्राप्त हो रहा है। आप बताइए कौन सा संधि कार्य हो सकता है। यहां पर हमने कहा कि एक है तो एक को यण आदेश हो जाता है, हमने देखा एक, एक के स्थान पर यण होता है, बाद में आपका समान स्वर होना चाहिए, ठीक है, जैसे हमने अभी सुधी उपास्य बताया था इसी तरह से। तो यहां पर देखिए ई है तो ई को यह आदेश हो जाना चाहिए, आगे आपका असमान स्वर है, लेकिन यहां पर ऐसा नहीं होता है। ईदुदे द्विवचनम प्रगृह्यम, आप जब आगे पढ़ोगे संधि तो वहां पर आपको समझ में आएगा कि प्रगृह्य संज्ञा होने के बाद में प्रकृति भाव हो जाता है, अर्थात यहां पर संधि कार्य तो प्राप्त हो रहा है लेकिन यहां संधि कार्य नहीं होता है। प्राप्त है फिर भी संधि हम नहीं कर सकते यहां पर, क्योंकि नियम है ऐसा प्रकृति भाव संधि का, ठीक है। तो यहां पर क्या करेंगे हम, यहां पर इसी रूप में छोड़ देंगे इसको, जैसा है ऐसा का ऐसा इसका रूप रह जाएगा, इसी को कहेंगे प्रकृति का भाव इसमें छुपा रहेगा, कोई परिवर्तन इसमें नहीं रहेगा, इसमें कोई संधि का कार्य नहीं किया जाएगा। इसी तरह इसको हम छोड़ेंगे और इसी तरह हमारा रूप बन जाएगा हरि अत्र, ये इसी तरह बनेगा आपका, कोई परिवर्तन इसमें नहीं होगा। ऐसे और भी बहुत सारे उदाहरण आपको मिल सकते हैं। तो ये हमारा प्रकृति भाव का कार्य हुआ। तो यहां आपने देखा कि लोप हो जाना भी संधि काम है, आगम हो जाना भी संधि काम है, आदेश हो जाना भी संधि काम है, वर्ण में विकार हो जाना भी संधि कार्य है और प्रकृति भाव हो जाना भी संधि कार्य है। इस तरह हम कह सकते हैं कि कोई संधि नहीं होना भी संधि काम है। आप सोच रहे हैं ये बड़ी विचित्र बात है। दोस्तों आपको हमने समझा दिया सारा कुछ, ऐसा क्यों है। यहां पर प्रकृति भाव आपको बताया कि क्या होता है। संधि कार्य नहीं होना भी एक प्रकार से संधि का पर हम आपको बता चुके हैं स्पष्ट रूप से पूरा का पूरा हमने ये संधि का आज का जो बिंदु था उसको बहुत सरल तरीका से समझाने का प्रयास किया है।
इस तरह से मित्रों यहाँ काम है।
उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। हमने आपको बताया यहां पर कि लोप होना भी संधि काम होता है, आगम हो जाना भी संधि का कार्य माना जाता है, आदेश होना भी संधि कार्य माना जाता है, वर्ण में विकार हो जाना भी संधि कार्य माना जाता है और प्रकृति भाव हमने कहा कि कोई भी संधि नहीं होना यह भी एक प्रकार का संधि काम है।
आप सोच रहे हैं ऐसा कैसे, अभी हमने समझाया तो सही आपको कि भाई कोई भी संधि नहीं हो रही, संधि काम प्राप्त है लेकिन हम संधि नहीं कर रहे वहां पर, इसका मतलब है प्रकृति भाव हो रहा है। ठीक है, उसके कुछ नियम हैं, हम आगे चर्चा करेंगे जब संधि जैसे जैसे हम पढ़ेंगे। और फिर हमने ऊपर बताया लोप हो जाना, यानी कि लोप कर देना भी संधि काम होता है और कोई भी संधि नहीं करना भी संधि काम होता है। तो ये सारे के सारे आपको जो फैक्ट हमने बताए हैं ये आपको बहुत काम के हैं। यहां से किसी भी रूप में सवाल बनेगा तो वो आपका गलत नहीं होना चाहिए। जैसे ही हमारा चैप्टर पूरा हो जाएगा संधि वाला, उसके बाद में एक टेस्ट पेपर हम बनाएंगे, उसमें वो सारे प्रश्न शामिल किए जाएंगे जो इससे पहले एग्जाम्स में पूछ लिए गए हैं। आपको उससे पता चलेगा मित्रों कि किस तरह के प्रश्न एग्जाम में आजकल पूछे जा रहे हैं संधि को लेकर के। ऐसे ही हम अलग-अलग टॉपिक की बात करेंगे, जैसे समास हम पढ़ेंगे तो समास से किस तरह के सवाल पूछे जा रहे हैं आजकल। इसके अलावा जैसे आप कारक पढ़ोगे तो कारक में किस तरह के सवाल पूछे जा रहे हैं, ये पता होना बहुत जरूरी है मित्रों। हमारा उद्देश्य है आप रटो मत, समझो। यदि आप टॉपिक को समझ जाते हैं, किसी भी बिंदु को समझ जाते हैं, तो आपके लिए बहुत कुछ आसान हो जाएगा सारा मैटर। यदि आप रटने पर केवल फोकस करोगे तो आपको इसमें भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। आप अभी रीट के हमारे बहुत सारे विद्यार्थियों से चर्चा कर सकते हैं इस मैटर पर। बहुत ज़्यादा रट्टा लगाया उन्होंने, मतलब एक तरीका से अध्ययन नहीं किया, मैटर को समझा नहीं, किसी बिंदु को समझ के तैयारी नहीं करी, तो उनका नतीजा आप देख सकते हैं। दिक्कतें आती हैं वहां पर। क्या है कि एग्जाम हॉल में जाते ही हमारा मतलब एक अलग ही स्थिति बन जाती है। वहां पर हम भूल जाते हैं अक्सर, जो कुछ पढ़ा है उसको हम याद नहीं रख पाते हैं, हड़बड़ाहट सी हो जाती है, घबराहट हमारे अंदर हो जाती है, क्योंकि हमने रटा है। अब रटा हुआ जरूरी नहीं कि वो का वही आपकी एग्जाम में आ जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जैसे मान लो आपने कोई यण संधि पढ़ ली, आपने गुण संधि पढ़ ली, आपको हमने पचास उदाहरण लिखा दिए, आपको बीस उदाहरण लिखाए मान लो, अब जरूरी नहीं कि उसमें से एग्जाम में आएगा, लेकिन जो नियम आपने समझा है उस नियम से बाहर कभी भी नहीं आएगा, क्योंकि नियम तो एकदम परमानेंट है, उसमें कभी भी परिवर्तन नहीं हो सकता। इसलिए आपको समझने पर ज़्यादा जोर देना है, ना कि रटने पर। कुछ बातें हैं जो रटनी चाहिए, उन पर रटने पर जोर देना है, लेकिन जहां समझने की आवश्यकता है वहां पर पूरी ईमानदारी से समझिए। निश्चित रूप से आप बहुत अच्छे नंबर ला सकते हो। हम पूरा विश्वास आपको दिला सकते हैं। आपको रेगुलर क्लास यहां पर हम उपलब्ध करवाएंगे, चैनल के माध्यम से भी क्लासेज मिल जाएंगी, आपको ऐप के माध्यम से भी क्लासेज मिल जाएंगी। ऐप पर आपको एक्स्ट्रा कई चीज़ें मिल जाएंगी, वो आप ऐप पर जाओगे तो आपको वहां पता चल आप सबने देखा कि आज की क्लास में हमने जो कुछ आपको बताया वो आपको समझ में आ जाना चाहिए।
इस तरह मित्रों
संधि शब्द की हमने बात की, किस तरह से उसकी व्युत्पत्ति होती है। इसके अलावा हमने संधि की परिभाषा के बारे में बात की, संधि का अर्थ क्या निकलता है वो हमने बात की। यहाँ पर लोप है, आगम, आदेश, वर्ण विकार, प्रकृति भाव क्या है, इनके बारे में आपको चर्चा हमने यहाँ पर बताई है। आशा करते हैं कि आपको ये सब कुछ समझ में आ गया होगा। बहुत सरल तरीका से हमने बताने का प्रयास किया है और भी हम इसमें और प्रयास करेंगे कि आपको अच्छे से अच्छा मैटर यहाँ पर उपलब्ध करवाया जाए। तो आज की क्लास आपको कैसी लगी जरूर हमें कमेंट करके बताना। आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा दोस्तों। अपने दोस्तों को शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना, क्योंकि हम यहाँ पर आपको लगातार क्लास उपलब्ध करवाएंगे। जो भी आपका सिलेबस है, आप हमारे मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू पूरा अध्ययन करना चाहते हैं, पूरे सिलेबस को एक लाइव क्लास के रूप में, पीडीएफ नोट्स इत्यादि और भी कई एक्स्ट्रा चीजें हैं, वो आप यदि सब कुछ प्राप्त करना चाह रहे हैं तो हाँ, आप हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को अभी प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और उसको आप ज्वाइन कर लीजिए।
यदि आप पूरा करवाया जाएगा।
वहां पर आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। बहुत कुछ मैटर आपको वहां पर फ्री भी है और कुछ वहां पर पेड है, दोनों तरह का मैटर आपको मिलेगा दोस्तों। तो आज की क्लास हमारी संपन्न होती है। नेक्स्ट क्लास में फिर आपसे मुलाकात करेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम, जय।